हेलो Namaskar doston. दोस्तों मैं सुरेंद्र सिंह आज आप सभी पीएफ मेंबरों के लिए एक नई video लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, इस video के अंदर आज हम आपको बताएंगे दोस्तों ईपीएफओ की ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर कुछ ऐसे नए अपडेट आए हैं जिससे आप सभी देखकर हैरान हो जाएंगे। कुछ ऑप्शन वहां से हटा दिए गए हैं और कुछ ऑप्शन वहां जोड़ दिए गए हैं। दोस्तों उन सभी का क्या-क्या प्रॉफिट है वो भी इस video में आज हम आपको बताएंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों video को आप लास्ट तक जरूर देखना, कोई भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आगे video में बताने से पहले आपको बताना चाहता हूं, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ ही दोस्तों यदि आपको मेरी video अच्छी लगे तो video को लाइक जरूर करना, ताकि मैं आपको इस प्रकार की हेल्पफुल video लाता रहूँ। तो दोस्तों अब मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको यूएएन लॉगिन सर्च करना है। उसके बाद दोस्तों आपको मेंबर होम पर दबाना है। दबाने के बाद दोस्तों क्रोम पर ओपन कर लेना है। क्रोम ओपन करने के बाद दोस्तों आप ईपीएफओ की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाओगे। वहां आकर आपको UAN number, password and captcha code fill करना है। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, तीनों चीज़ों को फिल करने के बाद आपको साइन इन पर दबाना है। जैसे दोस्तों तो साइन इन पर दबाओगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जिसमें आपका जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर था उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना है और कैप्चर कोड को फिल करना है। ठीक है दोस्तों, ओटीपी और कैप्चर कोड फिल करने के बाद आपको सबमिट पर दबाना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट पे दबाओगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों जो नया ऑप्शन जोड़ा गया है उसके लिए आपको सबसे पहले मैनेज पर जाना है। मैनेज पर जाकर आप देखोगे कि पहले आप देख सकते हैं पहले यहाँ पर क्या था, बेसिक डिटेल वाला ऑप्शन था, जिसको रिप्लेस करके ईपीएफओ ने जॉइंट डिक्लेरेशन कर दिया है। ठीक दोस्तों, सिर्फ इतना ही चेंज किया गया है ईपीएफओ की ऑफिशियल वेबसाइट पर। ठीक दोस्तों, इसमें जो भी आपकी बेसिक डिटेल थी उसमें जो सारा ऑप्शन था वो अब जॉइंट डिक्लेरेशन के अंदर जोड़ दिया गया है। जॉइंट डिक्लेरेशन के अंदर आप अपना फादर्स नेम चेंज कर सकते हैं, डेट ऑफ लिविंग चेंज कर सकते हो। दोस्तों यदि आपको जानकारी अच्छी लगे तो मेरे video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।